Hello guys, मैं Shivani sharma आज आ गई हूँ एक बार फिर से ccsu के न्यू अपडेट के साथ। आगे इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी एक ऐसा तरीका जो मैंने निकाला है जिससे हम स्टूडेंट्स की प्रॉब्लम ठीक कर सकते हैं। देखिए, मैं अपना पूरा एफर्ट लगा रही हूँ जिससे कि हमारे स्टूडेंट्स का हक उन्हें मिल सके और उनके दो साल बच सके। लेकिन उससे पहले मैं आपको कुछ बताना चाहती हूँ जो हम सबके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। आगे आने वाले कुछ दिनों में हो सकता है आंदोलन या रोड रोकना जैसे कुछ स्टेप्स स्टूडेंट्स उठाएंगे और भी कॉलेजेस के, तो उसकी अपडेट मैं आप सबको चैनल के थ्रू दे ही दूंगी जब मेरी उनसे बात हो जाएगी, कंफर्म हो जाएगा, और आप सबको भी बेल आइकन के थ्रू मुझसे कनेक्ट रह पाएंगे। एंड गाइज, आप सब भी अपना पूरा सपोर्ट दें ताकि आप सबकी प्रॉब्लम बहुत ही जल्द शॉर्ट आउट हो जाए। वीडियो को शेयर ज़्यादा से ज़्यादा करा करो ताकि हमारी न्यूज़ के साथ ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे अपडेट हो सके और हमारी हेल्प कर सके, ताकि जिस दिन भी मैं ऐसा अनाउंस करूं कि हम लोग वहां जा रहे हैं किसी आंदोलन या रोड रोकना कस-, किसी भी प्रोसीजर में, तो ज़्यादा से ज़्यादा हमारे बच्चे हमारे साथ हो सके। आप ही सोचिए ना कि कम से कम हज़ार दो हज़ार बच्चे तो हमारे साथ होने चाहिए, तभी कुछ हो सकता है। अब, अब आपको करना क्या है, जिस स्टेप की मैंने बात करी थी, जिस तरीके की बात करी थी कि हम लोग क्या करेंगे, वो तरीका मैं आपको बता देती हूँ। मुझे ये 99% पक्का लग रहा है कि इसकी वजह से हो सकता है, नहीं होता है तो उसके लिए बाद कुछ और करेंगे, लेकिन अपना एफर्ट तो हम देंगे ही। चलिए तो मैं आपको तरीका बताती हूँ। आप सबको करना क्या है कि आप सबको अपने नेम के साथ और अपने कॉलेज के नाम, जिस कॉलेज में आप पढ़ते हैं उसके नाम के साथ, जिस सब्जेक्ट में आपकी बैक आई है उस सब्जेक्ट का नाम कमेंट सेक्शन में लिखना है। साथ ही कमेंट के बाद हैशटैग ccsu को भी मेंशन करना है। अगर आपके पास मेंशन का ऑप्शन आ रहा है तो आप मेंशन कर सकते हैं, लेकिन अगर आपके पास मेंशन का ऑप्शन नहीं है तो आप नॉर्मल हैशटैग लगाकर ccsu या चौधरी चरण सिंह ऐसा कुछ ccsu pages के नाम से भी एक हैशटैग आएगा, वो आप लगा सकते हैं। क्योंकि अब हम ccsu को एक मेल करेंगे, प्लस आप सभी के कमेंट्स के भी स्क्रीनशॉट उनको सेंड करेंगे। वैसे भी हैशटैग लगाने के बाद आपकी कमेंट डायरेक्टली ccsu वालों तक पहुंच ही जाएगी। और जिन बच्चों ने मेरी पहली वीडियो अभी तक नहीं देखी है, मैं उन्हें बता दूं कि एक सॉल्यूशन और भी है जो यूनिवर्सिटी की तरफ से ही नोटिस जारी हुआ था, जिसमें आप सबको करना क्या होगा कि आपको अपने कॉलेज के प्रिंसिपल से कॉलेज की तरफ से एक कंबाइंड एप्लीकेशन यूनिवर्सिटी भो-, भेजने के लिए बोलना होगा, जिसमें आपके कॉलेज के जितने भी बच्चों के रिजल्ट में प्रॉब्लम है उन सबके सिग्नेचर भी उस एप्लीकेशन पर होंगे। उसके बाद यूनिवर्सिटी नेक्स्ट डे में ही डेफिनेटली आपके प्रिंसिपल को रिप्लाई भी दे ही देगी कि वो रीचेकिंग करेगी या नहीं। ओके, तो ये चीज़ भी आप अपने प्रिंसिपल से कंफर्म कर लीजिए और उन्हें प्रेशराइज भी कीजिए कि हमें वो एप्लीकेशन दिखाएं कि यूनिवर्सिटी से मतलब रिप्लाई आया है या नहीं आया। अब बात आती है कि स्टूडेंट्स को बैक एग्जाम देना होगा या नहीं। अब देखिए रीचेकिंग तो होगी, तो रीचेकिंग में अगर आपको लगता है कि आपने पेपर नहीं करा है, अच्छा नहीं था और आपको बैक तब तो देना ही होगा क्योंकि आपने करा तो है ही नहीं, रीचेकिंग में ये सब तो खुल के सामने आ ही जाएगा। लेकिन अगर आपने एग्जाम अच्छा किया है तो आपको बैक एग्जाम नहीं देना पड़ेगा क्योंकि रीचेकिंग में ये चीज़ भी आ जाएगी। रीचेकिंग होगी तो यानी आपके नॉर्मल नंबर जो आपने कॉपी में करे हैं उसी अकॉर्डिंग मिल जाएंगे। तो thank you so much guys. Next update के लिए आप मेरे चैनल के साथ एक्टिव रहें क्योंकि कोई भी न्यूज़ कभी भी आ सकती है। मैं कुछ नहीं पता कि आधे घंटे बाद डाल दूं, दो दिन बाद डालूं या तीन चार दिन बाद डालूं या कोई भी चीज़ होने से आधे घंटे पहले डालूं। तो।